हेलो दोस्तों, मैं हूं सुमित चौहान और स्वागत है आपका हमारी खास पेशकश में। एनडीए की जो राष्ट्रपति पद की दावेदार हैं draupadi murmu, उनके बहाने narendra modi का एक बड़ा झूठ पकड़ा गया है। आप सब जानते हैं कि एनडीए ने draupadi murmu को अपना राष्ट्रपति पद का दावेदार बनाया है, जिन्होंने नॉमिनेशन फाइल कर दिया है और एक पहली बार देश को आदिवासी राष्ट्रपति मिल सकती हैं। लेकिन draupadi murmu के राष्ट्रपति बनने से पहले एक ऐसी खबर आई है जिसने narendra modi सरकार के जो तमाम दावे हैं उस पर सवालिया निशान खड़ा कर दिया है और एक बड़ा झूठ जिसका जो ढिंडोरा है उसके बारे में narendra modi सिर्फ देश में नहीं बल्कि दुनिया के बड़े-बड़े जो मंच होते हैं, फोरम हैं, बड़े-बड़े कार्यक्रमों में दुनिया भर में वहाँ जाकर ढिंडोरा पीटते हैं और वो झूठ draupadi murmu के सहारे पकड़ा गया। क्या झूठ है वो मैं बताऊँगा, पूरी खबर आपको समझाऊंगा। उससे पहले ये समझिए कि पूरा मसला क्या है, सिलसिलेवार ढंग से मैं आपको समझा देता हूँ। दरअसल draupadi murmu जो हैं वो उड़ीसा की रहने वाली हैं और उड़ीसा में जिस गांव से वो ताल्लुक़ रखती हैं, जहां उनका जन्म हुआ था, संथाल जाति से आती हैं, उस गांव के बारे में खबर आई है। वो खबर मैं आपको दिखा रहा हूं, आप देख रहे हैं ये टीवी नाइन भारतवर्ष की खबर है और भी कई मीडिया संस्थानों ने की है। और आप जैसे हेडलाइन देखेंगे तो हेडलाइन में क्या लिखा हुआ है, राष्ट्रपति पद के लिए एनडीए उम्मीदवार draupadi murmu के गांव में नहीं है बिजली, अब युद्ध स्तर पर चल रहा है काम। ये मीडिया रिपोर्ट कहती है कि जो राष्ट्रपति पद की जो दावेदार हैं ओडिशा के मयूरभंज ज़िले के ऊपर बेड़ा गांव में जो रहने वाली हैं draupadi murmu, उस ऊपर बेड़ा गांव में अभी तक बिजली नहीं थी। वहाँ लोग बहुत परेशान थे, मोबाइल चार्ज करने के लिए भी दूसरे गांव जाना पड़ता था और अब उनके गांव में युद्ध स्तर पर काम चल रहा है, बिजली के खंभे पहुंचाए जा रहे हैं, लाइन बिछाई जा रही है और जल्द ही राष्ट्रपति जो उम्मीदवार हैं उनके गाँव में बिजली हो जाएगी, ये खबर है। और ये वहाँ पर अभी ज़ोर शोर से काम चल रहा है। अब आप सोच रहे होंगे कि भाई भला इसमें कौन सी बड़ी बात है, अच्छी बात है ना कि उनके गांव में जो है बिजली पहुंच गई, उनके राष्ट्रपति पद का उम्मीदवार घोषित होने के बाद गांव वालों को फ़ायदा हुआ। ये क्या खबर है, क्यों मैं कह रहा हूँ कि चोरी पकड़ी गई है, उसके बारे में जिक्र करने के लिए मैं आपको जो है एक दूसरी खबर पर ले चलता हूँ। इनफैक्ट मैं आपको narendra modi के ट्विटर अकाउंट पर ले चलता हूं, जो कि उन्होंने ट्वीट किए थे, उसके बारे में हमको आप अगर मैं बताऊंगा तो उसको आपको समझ में आ जाएगी, वो बात समझने में आसानी होगी। ये narendra modi का ट्वीट है उनतीस अप्रैल 2018 का, और 2018 में जब ये ट्वीट किया गया था तब narendra modi ने अपने ट्विटर अकाउंट पर लिखा था कि आ, मैं मुझे ये बताते हुए बहुत अच्छा लग रहा है, ये ऐतिहासिक दिन है भारत के विकास का। कल जो है हमने अपना वादा पूरा कर दिया और बहुत सारे लोगों की, भारतीयों की ज़िंदगी बदल दी। मुझे ये बताते हुए खुशी हो रही है कि भारत में अब कोई भी ऐसा गांव नहीं है जहां पर बिजली नहीं है।
यानी नरेंद्र मोदी जो हैं वो दावा कर रहे हैं उनतीस अप्रैल 2018 को ट्वीट में कि भारत के हर गांव में बिजली पहुंच गई है, हर गांव को रोशन कर दिया, हर घर बिजली जो योजना शुरू की थी नरेंद्र मोदी ने, दीनदयाल उपाध्याय ऊर्जा योजना, उसके ज़रिए पूरे देश में जितने भी गांव बचे हुए थे सब में बिजली पहुंचा दी है। ये दावा नरेंद्र मोदी ने किया और उन्होंने कहा कि अपनी सरकार के तीन साल के कार्यकाल में जब 2014 में नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री बने थे तो उसके बाद उन्होंने बहुत जोर दे के कई मंचों पर, बल्कि लाल किले से ये कहा था कि अब हमें हर गांव में बिजली पहुंचानी है, क्योंकि जो पुरानी सरकारें थी उन्होंने गांव में ध्यान नहीं दिया। बहुत सारे गांव आज भी ऐसे हैं जिनमें बिजली नहीं पहुंची। ये दावा था उनका और उन्होंने कहा कि हमने इसको एक हज़ार दिन में लक्ष्य पूरा करने का इसमें हम लोगों ने टाइम फ्रेम रखा है और उसके बाद हमने गांव के अठारह हज़ार पाँच सौ गाँव में बिजली पहुंचा दी है। पहले नरेंद्र मोदी कहते थे कि यूपीए सरकार या पुरानी जो सरकारें हैं वो बिल्कुल अच्छा काम नहीं किया, बिजली नहीं पहुंचा पाई, लेकिन हमने एक हज़ार दिन में यानी तीन तीन साल में जो है वो पूरा कर दिया हमने और अब सरकार ने अपना लक्ष्य हासिल कर लिया, हर घर में बिजली पहुंचा दी। अब इस खबर को अगर देखें, नरेंद्र मोदी के इस ट्वीट को अगर हम देखें और ये खबर जो draupadi murmu के गांव से आई है, अब इन दोनों खबरों को मिलाइए। अगर नरेंद्र मोदी की बात सच थी कि भारत में ऐसा कोई गांव नहीं बचा था जहां पर बिजली पहुंचना बाकी हो, उनतीस अप्रैल 28 अप्रैल 2018 जब उन्होंने ये बात लिखी थी कि 28 अप्रैल 2018 को हमने पूरा टारगेट कर लिया, ये बात उन्होंने ट्वीट की थी उनतीस अप्रैल को, तो उस दावे के हिसाब से तो भारत में फिर कोई ऐसा गांव बचना ही नहीं चाहिए जहां पर बिजली ना हो। हर गांव में, हर घर में बिजली पहुंचा दी थी नरेंद्र मोदी ने, हर घर को रोशन कर दिया था। तो अब भला draupadi murmu के गांव में बिजली कैसे पहुंच रही है? क्या draupadi murmu ने नया गांव बसाया है? क्या उन्होंने अपने नाम से, अपने परिवार के नाम से कोई नया गांव कहीं नई जगह पर बसा लिया है जहां पर अब बिजली की लाइन पहुंच रही है, नए खंभे गाड़े जा रहे हैं? या फिर जो उनका पैतृक गांव था उबरबेड़ा, मयूरभंज ज़िले का, ओडिशा में, वहां पर नरेंद्र मोदी अपनी दृष्टि डालना भूल गए, वो अपनी कृपा दृष्टि वहां नहीं डाल पाए, और वो भी तब जब draupadi murmu खुद एक बड़ी बीजेपी की वरिष्ठ नेता हैं, झारखंड की राज्यपाल रह चुकी हैं, कई बार विधायक रह चुकी हैं, बड़े-बड़े पद उनके पास रहे हैं, वो अपने गांव में बिजली भी नहीं पहुंचा पाई और नरेंद्र मोदी ने अपने इतने सीनियर नेता के गांव को कैसे इग्नोर कर दिया, ये भी सवाल खड़ा होता है। तो झूठ कौन बोल रहे हैं? क्या ये मीडिया रिपोर्ट जो है वो झूठ बोल रही हैं कि वहां पर बिजली अब पहुंचाई जा रही है, या भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उनतीस अप्रैल 2018 को पूरे देश और दुनिया के सामने ये झूठ बोला, खुलेआम सरेआम झूठ बोला कि हमने देश के हर घर में बिजली पहुंचा दी है। ये झूठ नरेंद्र मोदी ने क्यों बोला, इस पर सवाल उठना चाहिए। और Draupadi Murmu के गांव में बिजली पहुंचने की जो खबर आई है उसने ये साबित कर दिया कि नरेंद्र मोदी या तो झूठ बोल रहे थे उस समय, देश को उन्होंने बरगलाया, झूठ बोला, फेक न्यूज़ फैलाई कि सारे गांव में बिजली पहुंच गई है, या फिर अभी मीडिया वाले झूठ बोल रहे हैं, Draupadi Murmu के गांव में बिजली पहुंचाने की बात है। तो ये देश के साथ खिलवाड़ नहीं है तो और क्या है। आपने कोई बार बार ढोल पीटा, लाल किले पर खड़े होके बोला, बड़े बड़े मंचों से बोला, बार बार ये बात बोली कि हमारे देश में तो अब बिजली बहुत ज़्यादा हो गई है, हर गांव में बिजली पहुंच गई है। एक बयान मैं आपको सुनाता हूं नरेंद्र मोदी का, जब वो कह रहे हैं कि देश में अब तो कोई बिजली की समस्या है ही नहीं, और उसके बाद मैं आगे आपको बताऊंगा कि कैसी खबरें लगातार आ रही हैं जहां पर बिजली नहीं पहुंचे, इस पर भी हम बात करेंगे। ये एक बयान सुनिए नरेंद्र मोदी का, जिसमें वो कह रहे हैं कि देश में बिजली सरप्लस यानी ज़्यादा हो गई है।
प्रधानमंत्री सहज बिजली हर घर योजना यानी सौभाग्य की शुरुआत होना सरकार की इच्छा शक्ति और देश में ऊर्जा क्रांति के लिए किया जा रहे उपायों का भी एक जीता जागता सबूत है, प्रतीक है। उस समय समाचार आया करता था, कोयला घरों में एक दिन कोयला बचा नहीं है, दो दिन का कोयला बचा है। बिजली संकट का वो दौर था जब ग्रिड फेल हो जाया करते थे, राज्य के राज अंधेरे में डूबे जाते थे। और ये मैं कई दशक पहले की बात नहीं कर रहा, ये सब मैं कुछ ही दशक यानी पिछले दशक की बात कर रहा। पिछली सरकार में दौरान ही ये सब हुआ था। अब याद करिए कितने दिन हुए कि आपने कभी ऐसी ब्रेकिंग न्यूज देखी क्या कि कोयला नहीं है, बिजली घरों में कोयला नहीं है? नहीं देखी। साथियों, देश बिजली संकट को पीछे छोड़कर अब बिजली सरप्लस हो रहा है। अगर प्रोडक्शन नहीं होगा, ट्रांसमिशन डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम मजबूत नहीं होगा, तो कनेक्शन की चाहे जितनी बातें कर लें, घर घर बिजली नहीं जा सकती थी। इसलिए सरकार बनने के बाद सबसे पहले प्रोडक्शन बढ़ाने पर जोर दिया गया। सौर ऊर्जा, पानी से बनने वाली ऊर्जा, हाइड्रो, कोयले से बनने वाली बिजली और न्यूक्लियर पावर, सभी से उत्पादन बढ़ाने के लिए चौतरफा काम शुरू।
तो नरेंद्र मोदी की बात को अगर आप माने तो आपके घर में बिजली 24 घंटे रहती होगी, इतनी ज़्यादा बिजली बन गई है कि आप बिजली बेच के अपने खर्चे निकाल सकते हैं। ऐसा दावा हो रहा है कि बहुत सरप्लस हो गई है, ना कोयले की कमी है, जबकि पिछले दिनों ग्रिड में, पावर ग्रिड में कोयला ख़त्म होने की बातें आई थी और ये कहा जा रहा था कि भाई पूरा ब्लैकआउट हो जाएगा और कोयला बहुत कम बचा है। ये खबर आई थी, नरेंद्र मोदी का बयान यहाँ पर भी झूठा साबित हो गया। बिजली के लिए आज भी लोग तरस रहे हैं, किल्लत है और सब लोग जानते हैं कि किस तरह से दूर दराज के गांव में चौबीस घंटे में से दस घंटे, आठ घंटे या पाँच घंटे, चार घंटे बिजली आती है। लोग तरसते रहते हैं बिजली के लिए, रोज़मर्रा की जो ज़रूरत होती है उनके लिए बिजली उनको नहीं मिल पाती। ऐसे में ये दावा किया जा रहा था कि हर जगह हमने बिजली पहुंचा दी, हर गांव को बिजली पहुंचा दी। उस समय नरेंद्र मोदी ने कुछ फ़ोटो भी ट्वीट किए थे जिसमें वो जो ट्रांसफार्मर ले जाने का, लाइन बिछाने का और किस तरह से बिजली विभाग वाले मुश्किल हालात में वो खंबे गाड़ रहे थे, उनका उन्होंने तस्वीरें शेयर करते हुए लिखा था कि मैं उन सबको बहुत सैल्यूट करता हूँ जिन्होंने भी इस मेहनत के काम में बहुत जान लगाई और भारत को पावरफुल इंडिया बनाया। उनके एफर्ट्स की वजह से जो पीढ़ियाँ हैं वो आने वाले सालों में उनका भविष्य बेहतर होगा, ये नरेंद्र मोदी कह रहे थे। लेकिन अब ये खबर आ गई कि draupadi murmu के गांव में <laughs> बिजली नहीं है, जिन्होंने उन्हें अपना राष्ट्रपति उम्मीदवार बनाया उनके गांव में बिजली नहीं है, अब बिजली पहुंच रही है। तो पोल खुल गई draupadi murmu के बहाने नरेंद्र मोदी की एक और बड़ी चोरी पकड़ी गई। तो ऐसे कितनी सारी चीज़ें होंगी जिस पर अगर मीडिया इन्वेस्टिगेशन करे कि ये बार बार कहते हैं कि हमारे यहाँ घोटाले नहीं हुए, हमारे यहाँ कुछ नहीं हुआ, पिछली सरकारों में घोटाले होते थे, तो कोई जांच ही नहीं कर रहा, कोई मीडिया वाले अब ये पड़ताल करे जहाँ की कि कौन से गांव में बिजली है कौन से में नहीं है। आपको याद होगा पिछले दिनों जब नरेंद्र मोदी सरकार ने दावा किया था कि जो मन की बात है उसमें एक महिला शामिल हुई थी और उनके घर में वो कुछ योजनाओं का लाभ पहुंचाया था, बाद में पता चला था कि वो महिला ने मना कर दिया कि मुझे तो इन्होंने बुलवाया था, ऐसा कुछ हुआ नहीं था। तो ये अगर इन्वेस्टिगेशन करें तो सामने है, लेकिन मीडिया अपना काम कर नहीं रहा, ना ऐसी कोई ग्राउंड रिपोर्ट करता है, बल्कि सरकार की चाटुकारिता करता रहता है। कुछ कुछ इक्का दुक्का मीडिया की तरफ से ऐसी खबरें आती हैं। ऐसी ही एक खबर जो है वो क्विंट की है, हालिया खबर है जिसके बारे में मैं जिक्र कर रहा हूँ। उस खबर में आप देखेंगे तो ये खबर जो है 20 जून को, यानी अभी एक हफ्ते पहले रिलीज़ हुई है। और इस रिपोर्ट में भी उन्होंने लिखा है क्विंट ने कि एक ऐसा गांव जहां आज तक नहीं पहुंची बिजली, लड़की की शादी करने से भी लोग मना कर देते हैं। ये बता रहे हैं क्विंट की जो रिपोर्ट है वो कहती है कि यूपी के जहां योगी आदित्यनाथ ने रामराज कायम कर दिया है, उस रामराज के एटा ज़िले से करीब 70 किलोमीटर दूर अलीगंज तहसील है और वहाँ पर नगला तुलई नाम का गांव है, नगला तुलई, और इस गांव में बिजली नहीं पहुंची है। उन्होंने ये रिपोर्ट की थी और उसके बाद जब ये रिपोर्ट सामने आई तो फिर जो एटा के ज़िला अधिकारी हैं उन्होंने संज्ञान लिया और अब इस खबर में लिखा है कि हमारी खबर का असर हुआ है और अब वहाँ पर भी बिजली पहुँचना शुरू हुई है। लो प्रशासन जो है वो काम कर रहा है, खबर का असर के तौर पर उन्होंने ये स्टोरी की है। तो ये पिछले हफ्ते की खबर है और जो draupadi murmu की है वो तो अभी की खबर है। तो आप देखिए ऐसी लगातार गांवों से चीज़ें आती हैं जहां पर बिजली नहीं पहुंची है। तो नरेंद्र मोदी ने कहां बिजली पहुंचा दी, कौन से गांव में पहुंचा दी? 18,500 गांव में जिनका वो दावा करते थे, खड़े होकर बोलते थे कि हमने हर घर को रोशन कर दिया, हमने इतनी ईमानदारी से तरक्की से काम किया कि अब कोई गाँव ऐसा नहीं है जहाँ पर बिजली नहीं पहुँची है। तो ये खबर साफ तरीके से ये दिखा देती है कि जो सरकार प्रचार करती है, जो मीडिया जो प्रोपेगेंडा पेश करता है, बार-बार ये कहता है कि अच्छे दिन हैं, सब कुशल मंगल है, सब चंगा सी, उसके पीछे की हकीकत कैसे है, वो ऐसी खबरों से, ऐसी जो बातें उनसे साफ हो जाती है। तो नरेंद्र मोदी की एक चोरी और पकड़ी गई और draupadi murmu के नाम से जो उनका आ, काम है, जो गांव है, उससे ही ये खबर आई कि वहाँ पर उन्होंने कोई बिजली का काम नहीं किया था। तो अब तो कम से कम वो इस बात को नहीं झुठला सकते, राष्ट्रपति पद की दावेदार हैं, कम से कम वो ये तो नहीं कह सकते कि ये झूठी खबर है, फेक न्यूज़ है, वरना इनकी और फजीहत होगी। कुल मिला के फंस गए हैं और अब इस खबर के बाद सवाल उठ रहे हैं कि नरेंद्र मोदी इतनी झूठ क्यों बोलते हैं। आपका इस मसले पर क्या सोचना है, कमेंट करके अपनी राय दें। आपके ख्याल जो हैं वो कमेंट के ज़रिए आप जाहिर कर सकते हैं, जिन्हें हम पढ़ेंगे। और आपसे अपील है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और घंटी का बटन दबाएं ताकि आपको नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए। मेरा नाम सुमित चौहान है और इस वीडियो स्टोरी में मेरी मदद कर रहे हैं मेरे सहयोगी मोहित रजरा। अगले किसी वीडियो में मुलाकात होगी दोस्तों, तब तक आप देखते रहिए द न्यूज़ बीक।